Hello friends, welcome to my channel. Friends, आज के वीडियो में मैं आपको ठोस लक्षणों के बारे में बता रही हूँ जो सिर्फ और सिर्फ Baby boy होने के टाइम पर ही गर्भवती महिलाओं में नज़र आएंगे। अगर ये सिम्टम्स नज़र आते हैं तो समझ लें कि garbh में एक लड़का ही पल रहा है, क्योंकि काफ़ी महिलाओं का ये अनुभव है, काफ़ी ज़्यादा ये सही साबित होने वाले लक्षण हैं। कौन कौन से वो सिम्टम्स हैं जानने के लिए वीडियो को अंत तक देखें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब भी ज़रूर करें। तो सबसे पहले अगर गर्भवती महिला ने बेबी गर्ल कंसीव किया होता है तो उनको सिम्टम्स जो हैं वो बहुत जल्दी नज़र आने लग जाते हैं, यानी कि उनको तुरंत ही उल्टियाँ होने लगती है, मॉर्निंग सिकनेस होने लग जाते हैं, किसी भी चीज़ से उनको स्मेल आने लग जाती है, उनके साथ बहुत सारी समस्याएं होने लग जाती है pregnancy कंसीव करते के साथ ही। तो अगर तुरंत ही आपको कोई भी सिम्टम्स नज़र आने लग जाते हैं, बहुत ज़्यादा परेशान होने लग जाती हैं, pregnancy की शुरुआत में आप घबराने लग जाती हैं, जी मिचलाने लगता है आपका, तो समझ जाएं कि आपके garbh में एक लड़की पल रही है। वहीं अगर आपको pregnancy के सिम्टम्स जो हैं वो थोड़ा देर से पता लगता है, यानी कि आपको एक हफ्ते पंद्रह दिन के बाद से ही आपको कोई भी सिम्टम्स नज़र आते हैं, देरी से पता चलता है कुछ भी, आपको कोई भी प्रॉब्लम शुरुआत में नहीं हो रही है, तो ये लड़का होने के बहुत ही ठोस लक्षण माने जाते हैं। नेक्स्ट सिम्टम है कि pregnancy कंसीव करते के साथ अगर आपको बहुत ज़्यादा भूख लगने लगती है, सुबह उठते के साथ आपको ऐसा लगता है आपका पेट एकदम खाली खाली सा है और आपको बहुत तेज़ भूख लगती है सुबह के टाइम पर, तो ये लड़का होने के सिम्टम माने जाते हैं। और माना ये भी जाता है कि जब आपने Baby boy कंसीव किया होता है तो आपको बहुत ही ज़्यादा अलग अलग चीज़ें खाने की इच्छा होने लगती है, आपका मन करता है कभी ये खाएँ तो कभी वो खाएँ। pregnancy से पहले जो चीज़ें आपको पसंद नहीं थी तो वो अब आपको पसंद आने लग जाती है, अब जो पसंद है वो पहले पसंद नहीं थी। कुछ इस तरह की चीज़ें अगर आपके साथ होने लग जाती हैं तो इससे आप अनुमान लगा सकते हैं कि आपके garbh में एक लड़का ही पल रहा है। नेक्स्ट सिम्टम है कि pregnancy के शुरुआत से ही अगर आपको सिर दर्द की समस्या होने लगती है, पूरे pregnancy आपको रह रह करके सिर दर्द की समस्या होती है, तो ये लड़का होने के साइन होते हैं। नेक्स्ट सिम्टम है कि आपको pregnancy के शुरुआत से ही अगर ब्रेस्ट में चेंजिंग नज़र आने लग जाता है, यानी कि आपका जो ब्रेस्ट का साइज़ है वो आकार में एक ब्रेस्ट जो है आपको बड़ा नज़र आने लगता है, यानी कि दाहिना स्तन बाएं स्तन के मुकाबले अगर आपको बड़ा नज़र आने लग जाता है तो ये भी लड़का होने के सिम्टम होते हैं। वहीं अगर आपके ब्रेस्ट जो है वो टाइट से आपको नज़र आने लगते हैं तो ये भी लड़का होने के साइन है। नेक्स्ट सिम्टम है कि pregnancy के शुरुआत से अगर आपको आपके कमर में दर्द की समस्या हो रही है, कमर के निचले हिस्से में हिप्स में आपको दर्द चुभन सा महसूस होता है, तो ये लड़का होने के सिम्टम है। फ्रेंड्स, ये सारे सिम्टम्स अगर महिला में नज़र आते हैं तो ये काफ़ी हद तक ये बता देते हैं कि आपके garbh में एक लड़का पड़ा है। आप अनुमान लगा सकते हैं कि आपने Baby boy कंसीव कर लिया है, लेकिन इनका कोई भी साइंटिफिक प्रमाण नहीं है, तो इसे हंड्रेड परसेंट श्योर ना माने। और अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।